नमस्कार, मैं हूं Sunil Bobby, आप देख रहे हैं Magadh Samvaad. आज की ताजा व बड़ी खबर बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए। बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए इस समय की सबसे बड़ी खबर, बिहार के नियोजित शिक्षकों के हड़ताल को लेकर शिक्षा मंत्री ने दिया बड़ा बयान। शिक्षा मंत्री ने शिक्षकों की हड़ताल का फैसला गैर जिम्मेदाराना बताया। नियोजित शिक्षकों के हड़ताल को लेकर सरकार में मची खलबली, सरकार का रुख हुआ नरम। सत्रह फरवरी से नियोजित शिक्षकों के हड़ताल को लेकर सरकार में घबराहट बढ़ी। नियोजित शिक्षकों के साथ वार्ता को लेकर शिक्षा मंत्री ने दिया बड़ा बयान। अब पूरी खबर विस्तार से। बिहार में सत्रह फरवरी से नियोजित शिक्षक हड़ताल पर जाने वाले हैं। इसको लेकर सरकार में खलबली मच गई है। चुनावी वर्ष होने के कारण सरकार में घबराहट भी बढ़ी है। शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा ने कहा कि शिक्षकों की हड़ताल का फैसला गैर जिम्मेदाराना है। उन्होंने कहा कि अभी मैट्रिक की परीक्षा होनी है, जिस पर हड़ताल का असर पड़ेगा। शिक्षा मंत्री ने कहा कि अगर कोई समस्या है तो मिल बैठकर बात करनी चाहिए। कृष्णनंदन वर्मा ने चेतावनी भी दी है कि अगर शिक्षक हड़ताल करते हैं तो अभिभावकों का समर्थन उनको नहीं मिलेगा। अगर हड़ताल होती है तो सरकार वैकल्पिक इंतजाम भी करेगी। साथ ही शिक्षा मंत्री ने शिक्षकों से हड़ताल के फैसले पर फिर से विचार करने की अपील की है। साथ ही कृष्णनंदन वर्मा ने कहा कि हमने मुख्य सचिव को बात करने की बात कही है, अभिभावकों का शिक्षकों का समर्थन नहीं मिलेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि पंद्रह लाख बच्चे मैट्रिक की परीक्षा देंगे। अगर हड़ताल होती है तो सरकार वैकल्पिक इंतजाम करेगी। अब देखने वाली बात होगी कि शिक्षक आखिर सत्रह फरवरी से हड़ताल पर जाएंगे या नहीं। अगर वाकई ऐसा होता है तो दसवीं और इंटर के परीक्षार्थी इससे प्रभावित हो सकते हैं। वहीं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन ने कहा कि यदि शिक्षक हड़ताल करते हैं तो उन्हें सेवा के अनधिकृत रूप से अनुपस्थित मान के सैद्धांतिक पर वेतन नहीं दिया जाएगा। इधर शिक्षक नेताओं का कहना है कि सरकार लाख कुछ भी कर ले, लेकिन शिक्षक सत्रह फरवरी से हड़ताल पर जाएंगे। शिक्षक सरकार के धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। शिक्षक नेताओं का कहना है कि अब वार्ता का समय निकल चुका है, अब वार्ता करने से कोई फायदा नहीं होगा। सरकार अगर नियोजित शिक्षकों को देना चाहती है तो उन्हें समान काम समान वेतन दे। इधर नियोजित शिक्षकों का कहना है कि शिक्षक लगातार वर्षों से चिल्ला रहे हैं, लेकिन सरकार सुन नहीं रही है। सरकार अगर चाहती है कि नियोजित शिक्षक हड़ताल पर नहीं जाए तो समान सेवा के साथ सरकारी कर्मी घोषित करें। इधर अगर नियोजित शिक्षकों की हड़ताल की अगर चर्चा करें तो सरकार के खिलाफ नियोजित शिक्षकों में काफी आक्रोश है। बिहार के नियोजित शिक्षक सरकार से आर पार की लड़ाई लड़ने के मूड में है। शिक्षकों का कहना है कि सरकार कुछ भी कर ले, शिक्षक अब डरने वाले नहीं है। सत्रह फरवरी से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे और जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होगी तब तक शिक्षक अपने हड़ताल पर डटे रहेंगे।
इधर बताते चले कि 17 फरवरी से हड़ताल को लेकर नियोजित शिक्षक प्रखंड, जिला और राज्य स्तर पर लगातार बैठकें कर रहे हैं। शिक्षकों की सक्रियता बढ़ती जा रही है। शिक्षक एक दूसरे से संपर्क अभियान चलाकर जोर शोर से 17 फरवरी से हड़ताल के लिए आगे बढ़ते जा रहे हैं। यह भी बता दें कि अगर नियोजित शिक्षक 17 फरवरी से हड़ताल पर जाते हैं तो जहां मैट्रिक की परीक्षा बाधित होगा, वहीं 25 फरवरी से माध्यमिक शिक्षक संघ के हड़ताल पर जाने से मूल्यांकन का भी कार्य बाधित होगा। यह भी बताते चले कि अगर मैट्रिक परीक्षा के साथ मैट्रिक और इंटर का मूल्यांकन अगर बाधित होता है तो इस चुनावी वर्ष में सरकार को घाटा भी झेलना पड़ सकता है। चुनावी वर्ष और नियोजित शिक्षकों के हड़ताल को लेकर सरकार में बेचैनी बढ़ गई है। सरकार में खलबली मची हुई है। कैसे नियोजित शिक्षकों के हड़ताल को रोका जा सके। अब देखना यह होगा कि सरकार नियोजित शिक्षकों के साथ कैसे सामंजस्य स्थापित करती है और नियोजित शिक्षकों की समस्याओं को दूर करती है। अगर आप नियोजित शिक्षक हैं तो हड़ताल को लेकर आपका क्या विचार है, आप अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखें। सत्रह फरवरी से होने वाले हड़ताल पर आपका क्या विचार है, आप अपने विचार को निश्चित तौर पर कमेंट बॉक्स में लिखें और सरकार के रुख के बारे में भी कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद। खबरों में आज बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेंगे। अगर अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि शिक्षक और शिक्षा विभाग की खबरों से आप रहें अपडेट। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।